IGNOU के बहुत सारे छात्रों का यह कमेंट आ रहा था कि हम अपना जो एग्ज़ाम है जून एग्ज़ाम 2023 को अगर इस बार थ्योरी पेपर या असाइनमेंट किसी एक को छोड़ दें, किसी एक को दें, तब क्या होगा, अगली बार हम कैसे दे, दे सकते हैं। मान लीजिए कोई छात्र थ्योरी पेपर देना चाहता है जून एग्जाम 2023 में, असाइनमेंट छोड़ना चाहता है या केवल असाइनमेंट देना चाहता है और थ्योरी पेपर को छोड़ना चाहता है, तब उसके पास क्या ऑप्शन है। चलिए मैं आपको बिना देरी किए हुए बता दे रहा हूँ। जो छात्र जून एग्जाम 2023 में सम्मिलित होने वाले हैं, अगर इनका थ्योरी पेपर छूट जाता है किसी कारणवश से, तो इसी वर्ष आप दिसंबर में होने वाले 2023 के परीक्षा में सम्मिलित हो सकते हैं और फिर से आपको अपना एग्जामिनेशन फार्म भरना होगा और जितना फीस अब लगा है उतना ही फीस आपको उस समय भी देना होगा, कोई छूट आपको प्रदान नहीं किया जाएगा। चाहे आप कितनी बार एग्जामिनेशन फार्म भरिए, हर बार आपको फीस देना ही देना होगा। तो इसलिए संभव हो सके तो आप अवश्य एग्जाम अपना दीजिएगा। तो ये थ्योरी पेपर हो गया। जून एग्जाम 2023 में अगर आप सम्मिलित होने वाले हैं, चाहे किसी भी सेशन, चाहे कोई भी ईयर आपका हो, अगर इसमें छूट जाता है और कोर्स ड्यूरेशन अभी आपके पास है तो आप दिसंबर 2023 में इसी वर्ष होने वाली परीक्षा में आप सम्मिलित हो सकते हैं। अगर असाइनमेंट आप नहीं देना चाहते हैं, थ्योरी पेपर का हो गया, असाइनमेंट नहीं देना चाहते हैं, तो असाइनमेंट आपको नया बनाना होगा जनवरी 2023 सेशन का, ठीक। तो ऐसे छात्रों के लिए मान लीजिए असाइनमेंट लिख लिए होंगे, जितना भी लिख लिए होंगे जमा कर दीजिएगा। कुछ सब्जेक्ट का रहेगा तो नया आप बना के जमा कर सकते हैं, लेकिन संपूर्ण नहीं जमा करेंगे तो फिर से आपको पूरा लिखना होगा, तो समय आपका काफ़ी नुकसान हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा। इसलिए आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और बहुत सारे छात्रों का यह भी कमेंट आ रहा है जो जनवरी 2023 सेशन में अपना एडमिशन करा रहे हैं, ठीक, इनका भी आ रहा है कि मान लीजिए हमारा सेमेस्टर है, जो सेमेस्टर है और जून में जो एग्ज़ाम हो रहा है जून 2023 में, अगर इसमें हम थ्योरी पेपर में सम्मिलित नहीं होते हैं तब क्या करेंगे? तो ऐसे छात्र भी दिसंबर 2023 में होने वाले एग्ज़ाम में सम्मिलित हो सकते हैं, फिर से आपको फीस पेमेंट वगैरह करना होगा। मान लीजिए जो ईयरली छात्र हैं जनवरी 2023 सेशन में एडमिशन लिए हैं, इनका एग्ज़ाम होगा दिसंबर 2023 सेशन में, उसी वर्ष सभी लोग अपना अप्लाई करेंगे। मान लीजिए जनवरी 2023 सेशन वाले छात्र कह रहे हैं कि हम दिसंबर 2023 में जो ईयरली लिए हैं नहीं सम्मिलित होना चाहते हैं, केवल असाइनमेंट जमा करना चाहते हैं, तो ठीक है आप असाइनमेंट जमा कर दीजिए, अभी वाला जो नया वाला असाइनमेंट है, लेकिन आप थ्योरी पेपर अगले वर्ष 2024 में जून 2024 में होने वाले एग्ज़ाम में आप सम्मिलित हो सकते हैं, अपना फर्स्ट ईयर का एग्ज़ाम दे सकते हैं या जितने सब्जेक्ट छूटा रहेगा उसका एग्ज़ाम आप दे सकते हैं जून 2024 में, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे, एक छूटेगा अगली बार आएगा, ये छूटेगा फिर दिसंबर 2024 का एग्ज़ाम आएगा, यहाँ भी आप दे सकते हैं। तो ये थ्योरी पेपर का साइकिल रहता है, हर छः महीने पे चलता रहता है, एक छूटेगा तो अगली में आप सम्मिलित होके दे सकते हैं। तो नुकसान तो कुछ ज़्यादा नहीं है, लेकिन आपका सेशन नुकसान होता है। आप जनवरी से जून में चले जाएंगे, जून से आप जनवरी में चले जाएंगे, यही सेशन होता है, ठीक है। बाकी आपको असाइनमेंट हर वर्ष नया डाउनलोड करके ही बनाना होगा, असाइनमेंट पुराना वाला नहीं चलेगा, इसलिए असाइनमेंट आप निश्चित तौर पे हो सकता है तो जितना भी बन जाए नया वाला उसको जमा करते जाइएगा, बाद में आप नया वाला असाइनमेंट बना के जमा कर सकते हैं। तो आप समझ गए होंगे जो छात्र पूछ रहे थे कि हमारा एग्ज़ाम छोड़ दे रहे हैं, असाइनमेंट दे रहे हैं, असाइनमेंट देना है, थ्योरी छोड़ना है, तो आप समझ गए होंगे कि कैसे एग्ज़ाम होता है। IGNOU का Exam Cycle यही है, एक होता है जून में एग्ज़ाम होता है, एक दिसंबर में एग्ज़ाम होता है, छः महीने पर एग्ज़ाम आपके चलते रहते हैं ऐसे ऐसे, ठीक है। इसमें छूटा तो इसमें सम्मिलित होंगे, इसमें छूटा तो इसमें सम्मिलित हो जाएंगे। ये कोई भी सन ईयर आप लगा लीजिएगा, बाकी ऐसे ही एग्ज़ाम चलता रहता है, तो आप अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं। इससे संबंधित कोई भी अन्य प्रश्न आपके मन में हो तो निश्चित तौर पे आप हमसे कमेंट करके अवश्य पूछ सकते हैं, जान सकते हैं। आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, दोनों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन अवश्य प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी कभी मैं IGNOU संबंधित कोई वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो जाए।